तो भाई साहब ये है मेरे पास gandhak potash. और भाई आज की इस video के अंदर मैं गाइज आपको बताने वाला हूँ कि इस gandhak potash ko mix कैसे करते हैं, क्योंकि गाइज ये जो gandhak potash है वो अलग-अलग आती है, गंधक अलग आती है, पोटाश अलग आती है, तो इन दोनों को मिक्स कैसे करते हैं, क्योंकि गाइज ये जो चीज़ है काफ़ी ख़तरनाक होती है, ये पोटाश गन में दिवाली पे यूज़ होती है। और गाइज़ अगर आपके दिमाग में क्वेश्चन आ रहे हो कि ये कहाँ से मिलती है, तो प्लीज़ नीचे जो मैंने डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दे रखा है उस पर जाकर देखिए, मैंने इस पर ऑलरेडी video बना रखी है कि ये कहाँ से मिलती है। तो चलिए फिर शुरू करते हैं इसको मिक्स करना। तो भाई gandhak potash ko mix करने से पहले गाइज मैं एक यहाँ पे कट्टा बिछा लेता हूँ, जिससे भाई ये जो gandhak potash है वो नीचे ना गिरे। और यहाँ पर मैं एक न्यूज़पेपर और यूज़ कर लेता हूँ, इसमें से मैं पहले हाफ कर लेता हूँ न्यूज़पेपर का। और क्योंकि gandhak potash गाइस अलग-अलग आती हैं, तो मैं इस वाले न्यूज़पेपर पे, आधे न्यूज़पेपर पे गंधक को अलग पीसूंगा, क्योंकि इसको पीसना पड़ेगा पहले, और पोटाश को अलग करूंगा। तो यहाँ पर मेरे पास हैं दो पैकेट्स, एक में है गंधक और एक में है पोटाश। और गाइस इसके अंदर आप लोग देख सकते हैं ये है पोटाश और इसके अंदर होगा गंधक। तो सबसे पहले मैं पोटाश को पीस लेता हूँ। तो इसको मैं सबसे पहले इस अखबार पे इस तरह से सारी निकाल लेता हूँ। ये लो भाई। और गाइस मैं जो gandhak potash है वो 100-100 ग्राम लाया हूँ, 100 ग्राम गंधक और 100 ग्राम पोटाश। तो मैं इसको सेम क्वांटिटी में ही मिलाने वाला हूँ, दोनों चीज़ को मैं 100-100 ग्राम ही एक साथ मिलाऊंगा बाद में। तो सबसे पहले मैं इसको पीस लेता हूँ। और यहाँ पर मैंने यूज़ कर रहा हूँ इसको एक पाइप को, लोहे का पाइप है, इससे जिस ये बेलन का काम कर जाएगा। आप बेलन को भी यूज़ कर सकते हैं। तो भाई इसको पीसना करते हैं शुरू, इस तरह से ये आराम से पिस जाएगी। और गाइस इसको जो पीसना है वो बिल्कुल बारीक करके पीसना है, जिससे कि जो इसका मिक्सचर बने वो बिल्कुल मिक्स हो जाए, सारी दोनों चीज़ एकदम मिक्स हो जाए। और गाइस देखिए आप लोग, ये जो पोटाश है वो लगभग पिसने वाली है। तो इसको क्या करेंगे हम, यहाँ पर मैं इसको छान लेता हूँ छन्नी की मदद से, प्लेट में अलग इसको छान लेता हूँ पहले। तो ये ज़्यादा जो इसमें पूरी बारीक पाउडर जैसी हो जाएगी वो।
तो गाइस जैसे कि आप लोग देख सकते हैं मैंने जो पोटास है बिल्कुल पाउडर की फॉर्म में पीस दिया है और इसको मैंने यहाँ पे प्लेट में रख लिया। तो गाइस अब बारी है गंधक की पीसने की। और भाई यहाँ पे मैंने देखो दूसरे अखबार में ये गंधक को निकाल लिया है और इसको अब अलग से हम पीसेंगे। और गाइस यहाँ पे जो मैंने पाइप को यूज़ करा था मैंने उसको पहले साफ़ कर लिया है, क्योंकि इस पर जो थोड़ी बहुत पोटास लग रही है उसको साफ़ हो जाए, क्योंकि इसको एक साथ मिक्स नहीं करना है बिल्कुल भी। तो चलिए फिर इसको पीसते हैं गंधक को। और गाइस मैं आप लोगों को बता दूं कि जो पोटास है वो थोड़ी हार्ड पिसती है इसके मुकाबले गंधक के, गंधक बिल्कुल आसानी से पिस जाती है। तो ये लगभग पिस चुकी है, देखिए। अब इसको मैं प्लेट में छान लेता हूँ। और गाइस जैसे कि आप लोग देख सकते हैं मैंने दोनों चीज़ों को अलग-अलग पीस कर एक प्लेट में निकाल लिया है, बिल्कुल बारीक पाउडर हो चुका है, आप लोग देखिए। और इसको चम्मच की सहायता से एक साथ धीरे-धीरे मिला देना है। और गाइस इस बात का फिर से ध्यान रखिएगा कि बिल्कुल भी इस पर प्रेशर बिल्कुल भी मत डालना, क्योंकि एक साथ अगर इसको मिला रहे हो तो बिल्कुल प्यार से मिलाना है इनको। और गाइस जैसे कि आप लोग देख सकते हैं हमारा gandhak potash का मिक्सचर एकदम रेडी है। अब बस इसको किसी चीज़ में, बॉटल में भर लेते हैं फटाफट से। देखिए यहाँ पे मैंने एक बॉटल ले रखी है और यहाँ पे मैंने इसका ढक्कन में इस तरह से वो लगा रखा है पाइप जैसा, जिससे ये जो gandhak potash है वो आराम से निकल सके। तो आप भी ऐसा बना सकते हैं। और अब भर देते हैं इस gandhak potash को इस बोतल के अंदर। तो गाइस फाइनली हमारी gandhak potash एकदम रेडी है। अब अगली video mein गाइस इस gandhak potash को करेंगे टेस्ट। अब इसका लगा देते हैं ढक्कन। और गाइस मैं मिलता हूँ नेक्स्ट video mein gandhak potash के साथ ही कुछ एक्सपेरिमेंट्स करते हुए। तब तक के लिए बाय बाय।